बॉलीवुड की मशहूर अभिनेत्री Kangana Ranaut अभिनय के साथ साथ अपनी बेबाकी के लिए भी जानी जाती हैं। कंगना हर राजनीतिक मुद्दों पर अपनी राय देती आई हैं। इसके अलावा वह लोगों को निशाने साधने पर भी नहीं चूकती हैं। लेकिन जब भी कोई उनसे राजनीति में आने की बात करता है तो साफ तौर पर मना कर देती हैं। लेकिन अब कंगना जल्द ही राजनीतिक करियर अपना शुरू करने जा रही हैं। कंगना ने इस बात का ऐलान कर दिया है। उन्होंने कहा कि पार्टी अगर उन्हें टिकट देती है तो वह जरूर चुनाव लड़ेंगी। हिमाचल प्रदेश में विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं। ऐसे में कंगना का ऐलान तहलका मचा सकता है। कंगना ने media से बातचीत करते हुए कहा कि बीजेपी चाहेगी तो वो हिमाचल प्रदेश के मंडी से चुनाव लड़ेंगी। उन्होंने आगे कहा कि अगर जनता चाहती है और पार्टी उन्हें टिकट देती है तो चुनाव जरूर लड़ेंगी। आपको बता दें कि Kangana Ranaut हिमाचल प्रदेश की ही रहने वाली हैं। जब कंगना से पूछा गया कि वो राजनीति में आकर जनता की सेवा करने के लिए तैयार हैं तो उन्होंने कहा, वैसे तो मेरी कोई इस तरह की मंशा नहीं है, लेकिन हिमाचल के लोग चाहेंगे कि मैं मंडी से चुनाव लड़ूं तो इसके लिए आपत्ति नहीं है। media से बातचीत करते हुए उन्होंने आगे कहा कि जनता मुझे सेवा करने का मौका दे तो मेरे लिए यह सौभाग्य की बात है। मैं राजनीतिक परिवार से ताल्लुक़ रखती हूँ। पहले मेरे पिता कांग्रेस में विश्वास रखते थे, लेकिन 2014 में Modi जी के आने के बाद ट्रांसफॉर्मेशन हुआ। मेरा पूरा परिवार आज भी Modi जी की जय बोलता है। कंगना के इस दौरान Pm Modi का महापुरुष बताया। कंगना के Politics में आने से क्या-क्या तहलका मचेगा? आपको क्या लगता है कि हिमाचल से कंगना क्या चुनाव जीत पाएंगी? अपनी राय comment बॉक्स में जरूर बताएं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।